ओके तो आज हम लोग करने वाले हैं इस फोन का कैमरा रिव्यू जिसका नाम है वीवो एक्स नाइंटी जैन दोस्तों क्या हाल है और यह वाला कैमरा रिव्यू बिल्कुल एक रियल लाइफ मतलब आडे वीद कैमरा स्मार्ट फोन करते हैं यहां पर में लो लाइट बैडे ल आडे लाइफ में लिक्किया जाए कुछ भी दिख जाएगा मुझे भी नहीं पता जो जहां दिख गया जैसे चलते जलते पानी दिख गया और यह फोन है इसकी रिफ्लेक्शन का यूज कर लेते हैं मस्त और अभी की डेट में मैं इस पार्क में आ रखा हूं तो यहां पर कुछ नजा रहा काफी अच्छा में दूप भी औरी कभी चाहां औरी कभी दूप फोकस वगारा तो काफी सही काम कर रहा काफी फास्ट फोकस कर जिस तरीके आप देशेते हैं यहां पर और मेरे साथ यह दो लोग हो रहे है मेरे पास विवो एक्स नाइंटी प्रो और एक्स नाइंटी दोनों थे तो मैंने सूचा क्यों ना एक्स नाइंटी की बात किया जाए बिकोज एक्स नाइंटी का जो प्राइज है वह एट जीव रैम टू फिफिटीश जीवी स्टोरेज के साथ आपको 60,000 से नीचे मिल ज सब्सक्राइब करने काम आता है और यह कैमरा आता जाइस कोटिंग के साथ और साथ में सेल्फी मिल जाएगा 32 मेगापिक्सल तो सुरू करते हैं आई हो आपको यह वीडियो प्रसंद आएगगी क्योंकि मैं हर्ट कंडिशन की फोटो दिखाने यहां शूट करेंगे आगे यह वाला फ्रेम बनाओ बड़िया लगेगा बैम्बू के साथ कई भी खराब नहीं दिखना चीए मैं एक दम मस्ता रहा है और सारी फोटो मैं नैच्रल क्लिक करूंगा स्टो कैमरा से क्लिक करेंगे मैं चाहता हूँ आपको सब कुछ पता रहे जैसे यह इनका कैमरी अप्लिकेशन है और एक बेसिक आइडिया देने के लिए मैं आप दिखाता हूँ आपको यह अल्ट्रा वाइड अंगल की फोटो है यह में कैमरा की फोटो है यह इसका 2x जूम है अप्टू यह 20x तक जा सकता जूम करके और यह जो जाईस ऑप्शन म मेंचन होगा कि हाँ यह वीवो से शूट हुआ है ताकि आप कंफ्यूज नहीं कब कैमरा शूट हो रहा है कब फोन से जैसे यह सल्फी वीडियो इसकी तो यहां कोरना में लिखाएगा अभी चलते चलते ना यहां पर यह दिख गया मेरेको वीडियो में डायमिक रेंज कु ऐसे बस यहां हाथ लगाना आपको तो यह हाथ लगाना इस फोकस हो गया ना अगर मैं हाथ अटा भी लूँगा अब यहां से फोटो क्लिक कर सकते हो आप ओ फ्लावर्स दिख गये बाई यह अल्ट्रा वाइट था में यह कब सारे फूल गिरे हुए इस पेड़ से फोर अपना कमाल तब दिखाएगा जो थोड़ी सी आप अपना भी कमाल दिखाएंगे फोटो क्लिक करने में अब इस फ्लावर को भाई नॉर्मल रेगुलर क्लिक करूँगा तो यह कुछ ऐसी से आईगी फोटो लेकिन फोन को बस में नीचे लगां यहां पर किलिक कर दो धूंगा तो यहां पर न मैकरो में जाने का आप्ची मिलता है दूर जाते घटे जाता है और नज दि जाएंगे लाई यहां से auto switch जाता है macro में, but मैं ओनी कर देता हूँ, यहां से click करते है, खोड़ी महनत के बाद भाई हमें कुछ ऐसी ऐसी photos मिली है, तो भाई यहां पर ना sweetly बैठा हुआ है, यहां चाहो है, तो dynamic range बगरा कैसा है portrait में, different portrait दिखाता हूँ आपको, portrait mode, 2x lens इसका आगया, okay click, balance कर यह बाई, dynamic range अच्छे से, by the way, इस phone में आपको, main camera जैसे चलते वे video शूट कर रहा हूँ, तो यहां पर आपको लोग है, यहां, कि इसका जो OIS, EIS के combination है, वो सही से काम करता है, by the way, मैं option मिलता है, standard EIS अगर enable करते हैं, तो 4K 60fps तक जा सकते हैं, उसके बाद यहां पर ultra वाल quality मिलेगी, even horizon वाला option मिलता है, horizon line, horizon line में क्या करता है, यह न, ultra wide angle camera को use करके, lock कर देता है, frame को, तो यहां पर न, पूरा phone भी घुमा दोगा, तो भी video इसमें क्या होगी, rotate नहीं होती है, और साथ में, लेकिन यह जो horizon line वाला option है, इसमें आपको quality इतनी high नहीं मिलेगी, 1080p पे option भी देखने को मिल जाता है, वीडियो स्टेबल है, चलते हो शूट हो रही है, मतलब मैंने क्यूंकि टेस्ट के देखी लिए न, गुछ ऐसा मिल जाएगा आपको, लेकिन एक ची बताना चाहूंगा यहां पर, selfie के अंदर आपको quality मिलती है, यहां 1080p तकी मिलती, 1080p जा सकते ऐसे दिक्कत हो भी बात नहीं, तो डाइनमिक रेंज मेंगर आगर आप पीछे देखेंगे, स्काई दिख रहा है, धूप भी है, तो वह दिक्कत नहीं है, लेकिन हाफ और के option नहीं मिलेगा, 1080p 60fps तक रिकोड कर सकते हैं, इन फैक्ट यहां पर शुटर स्पीड करने के लि सब्सक्राइबर्स मिल चुके है, क्या नाम है आपका, अभी शेक्सी मिलेगा, इनके फोन में वाली इशु दिख गी मुझे, वह ग्रीन लाइन इशु कब ठीक होगा भाई, पहले ना ग्रीन लाइन था, पिंक हो चुका है, सबसे पहले चेक करते हैं, मेन कैमरा में मतलब यहां पर यह बस इन्होंने, बीज-बीज में ऐसे जमीन पर फ्लोर पर लाइट लगा रखी है, रियल लाइफ में कुछ इतना है दिख रहा लेगिन कैमरे में ओप्शन होता न, इस तो बढ़ाने का, तो मैं यह तो इस बढ़ा के अपने आपको ऐसे करके दिखा रह यहां काफी साथ लाइट वगरा जल रही है, यहां पर क्लिक करके देखते हैं और यह रहा हमारा फोटो, फाइनली प्रोसेस हो गए, तो आप देखो यह वाला जो लाइट का पार इस ने यहां भी बैलन्स कर दिया और एक्सपोज नहीं किया, और उपर भी नोइज बगरा तो मून वगरा है, सबको बैलन्स कर के दिखाता है, इनफेक्ट सूपर मून को आप जूम कर सकते हैं, मून की फोटो भी दिखा देता आपको कुछ इस तरीके से मून फोटो ले सकते है, और मैंने चेक किया, भाई, लाइट बैलन्स भी अच्छा कर लेता है, मैं दिखाता कि में थोड़ी soft तो होगी, ऐसी जगा main camera ही recommended होता है, ultra wide angle camera, daylight में ज्यादा यूज़ करना चाहिए, और यहाँ पर एक feature मिलता है, video recording में, super night video, इन छोड़ी छोड़ी पत्तियों पे अगर आप देखेंगे, थोड़ा details, better देखने को मिलता है, super night video के साथ, और आपको पता होगा, वीवो का X series का phone है, यहाँ X90, X90 Pro दोनों में ही, custom V2 chip यूज होता है, जो main processor के साथ मिलके, better photo video देने के कोशिच करता है, in fact, अगर आप देखेंगे, इसका जो viewfinder है, इसमें हमें, जैसा सामने जादा अंधेरा है, इसके अंदर जादा bright show होता है, तो अभी हम लोग ना, दू बहुत अभाई, और ultra wide angle camera पर switch कर सकते है, हम लोग, 4K 30fps तक, 4K 60fps पर switch नहीं होगा, 4K 30fps पर switch हो जाता है, रात के time भी मैं देख रहा हूँ ना, जैसे यह lights जल दी ना, ऊपर से, board बगर आप light काफी बैलन्स कर रखा, मैं same जगा की photo दिखाता हूँ, अ ठीक है, night sample लेने के लिए काफी यह जगा हो, साथ लोगों स्पोर्टर रोगारा लेते हैं, फिर आपको सब भी खाता हूँ, हेलो, काफी सारे sample होगे, अब चलते है, PC में देखते है, उन फोटो को, तो यह था भाई, पूरा X90 के साथ, मैंने daylight, low light sample सारे दिखा दिया आपको, वो भी real world में, क् इस तरह की वीडियो में मैनस ज्यादा लगती है, लेकिन kind of fun वीडियो भी हो जाती है, और for clarity में बताना चाहूँगा, यह वीडियो वैसे वीवो के साथ collaboration में बनी थी, but trust me, पूरे वीडियो का concept मेरा है, मेरा ही प्लान था कि मैं इसको outdoor लेके जाने वाला हूँ, वो इस तर and different, यहाँ camera style के option में, यहाँ multiple option देखने को मिलते है, cinematic को, या फिर जो यह है, cine flare, इसमें actually आप photo click करते हो, यह खुद ही एक flare add कर देता है, photo के अंदर, और social media पर आप direct share कर सको, ना आपको edit करना पड़े जादा ना कुछ, especially portrait mode low light में मैंने notice किया, जैसे night portrait बगार आना, जहाँ पर light come होती है, तो अच्छे-ची photos निकल का आजाती है, देख सकते हो आप, और साथ मैं आप ए sports mode दिया हुआ है, like vehicles move कर रही है न, तो photo जल्दी click कर लेता है, night sports mode का काम करता है, बाकि selfie photos नहीं show किया, मैंने, सोचा एकी साथ दिखा दूँगा, वीवो की selfie attractive type आती है, तो यहा like, share, subscribe करना, मैं मिलता हूँ आप से अगली वीडियो में